तो गाइस आज हम देखेंगे एक बहुती फीमस मूवी के मिस्टेश को जिसका नाम है बाहु बली ता बिगिनिंग सुरुवात में ही यहां राजमाता के बीछे तीर लगा है और यह तीर को ऐसे हिलिए बच्चे को लेकर जा रही है मुझे लगा कि सायद यह निकाल नहीं पा रही है इसलिए इसे ही है ऐसे ही लिए घूम रही है पर राजमाता इधर तीर को तो यूँ ही निकाल कर हमला रही है पर इधर अभी कहीं छुपने का जगा नहीं है भाई देख सकते हो पूरी तरह से क्योंकि पूरा का पूरा एरिय प्लेन टाइप का ही है पर इन गाड्स को मारने राजमाता चानक से प्रकटा हो गई इधर पानी में राजमाता बच्चे को ऊपर करके हाथ में पकड़कर उठाए है जहां भी जरने का पानी राजमाता के सीने तक ही आ रहा है पर अगले ही पल जरने का पानी बढ़ने लगा या पर राजमाता खुद पानी कंदर जाने लगी है ये मेरे को नहीं पता पर राजमाता पानी कंदर जान बुझ का डूबी है ये मेरे को बाद में पता चला क्योंकि इस चिरकूट के आने पर पानी इसके कंदे तक ही आ रहा ह ओमाइग गाड ऐसे चलंग से इसे इधर का ही गिरना चाहिए पर यह स्विंग होता हुआ आगे ही जा रहा क्या बात है यहां सीवा को एक मुखाटा मिलता है जिस सिवा मिटी में एक लड़की के तस्वीर को बनाता है यहां सब के मुखाटे तो एक जैसे ही है यहां सिर्फ सिवा लड़की का ही तस्वीर क्यों बनाया अगर लड़की समझकर ऊपर गया रहा था और वहां उसे एक लड़का मिलकर बोलता आरे थांक्यू भाई क्या बात है मेरा जलपर वसे यह मुखाटा गिर गया थांक्यू बाई थांक्यू रेटन करने के लिए ऐसे मैं तो यार सची बात है कुछ सक्सेस के पीछे एक आरत का ही आत होता है यहां सिवा इस जगा है और यह कितना भी जूर का जम्प लगा लेगा तो भी इसे इद्धर ही गिरना है पर यह जम्पने बलकि हवा में ही उड़ता जा रहा और यह बास के तीर धन उससे ही पेड तक में छेद क करके तीर को आर पार तक कर दिया यहां भला सांड को कंट्रोल करता है पर जब सांड भला पर पीछे से हमला करने जाता तो यहां सांड भला के एकदम पूरा करीप पहुंच चुका है पर अब तो इनके बीच को दूरी साखोश हो जाती है अब अन्दिका यहां सिवा को पकड़ने के लिए अपनी दोस्त का इस्तमाल करती है यहां बाजू साइड में ड्रेस पानी में भीग जाता है इसलिए इसने इसे खोल दिया चलो मानता हूं पर यहां तो पैजामा भी दूसरा ही है क्योंकि पहले कुछ और था और आप सीखता रहता है जहां अवंतिका जब हमला करती है तो पूरा साम हुआ पड़ा है और अब सिवा के गोल गोल घूमते ही साम से दो पहरी हो गया इधर अवंतिका सिवा को देखते हुए बान चला रही है पर आब तो इसे कुछ देखी नहीं रहा है वाव और जब सिवा जैसे तसे फाड़के पाजाम को उल्टा करके एक खूबसरत लड़की बना देता है पर पाजामा का दूसरा साइड भी है यह सीवा को पता कैसे चला और अवंतिका अपने धाल के पीछे कपड़े को लपेटे ही हुए है यह भी इसे क्या से पता चला है फिर मुखटे का य यहाँ यह चिरकूट जिनके हातों में तलवार है वो सीवा के सब इसके पीछे ही आ जाते हैं और इतना स्लो स्पीड में तो कोई भी चिरकूट घूम कर आकर सीवा को मार सकता है पर नए बस यहां यह घोड़े को सिवा ने बलकि यह सब मिलकर रिगिरा रहे हैं देख रहे हो घोड़े को तो यह लोग ही खीच रहे हैं या चूतिया तो हमें लोग का कट रहा है वो भी डारेक्टली सिवा और अवंतिका इस बर फीले तुफान से बचने के बाद जब रुखते हैं तो मेरे अंदर इस वक्त बस यही थाट आ रहा है अवंतिका सिवा को ढूंटे ढूंटे इतने ऊपर तक चली गई थी सीरियसली क्योंकि यह सारी चीजें आवंतिका और सिवा के मिलने के बाद ही हुआ सिवा इधर जमीन को उखाडते हुए इंट्री मालता रियली? वो भी घोडे से भल्ला का स्टैचू खड़ा करते वक्त यह बूढ़ा को जादा ही थकने के कारण गिर जाता पर इसके पीछे वाले भी उसी वक्त में सहाथ में नीचे गिरते हैं जादू स्टैचू गिरते वक्त जब सिवा रसी को पकड़ता है तो इसके अलावा इस रसी को कोई नहीं पकड़े है देख रहे हो पूरा सन्नाठा पर आब तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है वैसे इस परतिमा का यह बेस सोने का ही है पर आब इस बेस को तो लकड़ी द्वारा बनाए गया ऐसा लग रहा है पर आब यह दुबारा से सोने का हो गया हाँ जादू रत को भगाती है सिवा इस आगल लगी भूसों में से पार करवाता है जहां सिर्फ चकों में ही आग लगा है कपड़ों में तो कुछ असर ही नहीं हुए कमाल है सीवा महल से लगतारी रत को भगाए गया है और सैनिको को भी तुरांत ही ये पता चला है और सीवा से पहले इधर ये चिरकुड पासिबल नहीं है भाई पहले फोन तो हुआ करते नहीं थे जो इन्हें पहले पता चल जाएगा सीवा यहां तलवार लिया भद्रा का गला काट देता है जहां भी लाइटनिंग एकदम परफेक्ट फीस में आ रही है पर अगले ही सेकेंड इधर तो अंधेरा ही अंधेरा हो गया यह गुप्तचर जहां भी खड़ा है यहां भी इसके आसपास कोई भी पत्थर नहीं दिख रहा है पर जब बाहु बली नीचे उचल कर गुप्तचर को पकड़ते रहता है तब भल्ला रस्टी को छोड़े रखता है जो एक पत्थर से जाकर अटक जाता है जो की पहले था ही नहीं हम चादू भल्ला यहां अपनी गदा से हमला करता है जो इस चिर्कुट को बिना टच हुए ही लग गया इधर बाहू के इस हाथ में कुछ भी नहीं है पर अब इसमें से तो कुलहाड़ा निकल रहा है वावाई और यह इस कुलहाड़े से इसे मार कर लात मारता है और यह दुबारा से कुलहाड़े को फिर यह डिलिवरे करने आ रहता है नहीं यह रबडबॉल है जो यह ऐसे जंप हो रहा है बाहु बली इस भाले को इस्तमाल करते हैं भाला इसके करीब तक नहीं आया या यह चिरकुट तो उड़ गया बाहु बली यहां पूरा लोगों के बीच फाइट करता रहता है पर अब तो यह घोले में चड़ते हुए ऐ इसे जगह से जा रहा है जिधर कोई सेना ही नहीं है और आगे से चिरकुटों के सेना ही है बाहु बली वाईया जादू बहु बली की सारे से इसके सैनिक सब के पैरों को फसा कर नीचे गिरा देते हैं पर यहां जिनके पैर फसे भी नहीं है वो भी ऐसे ही गिरे जा रहे है इने ही देखलो पूरा चारो तरब युद छिड़ा हुआ है चारो तरब सिर्फ लोग ही लोग है पर हमारे बाहुवली वईया पतानी कौन से जगा में है जहां पूरा सन्नाटा महल है और अब ये लोगों के बीच है वावाई लगता है यहां बाहुवली टेलपोर्ट हो रह में रसी बांद कर जब ये ऊपर उचलता है तब ये चिरकुट ऊपर ही जा रहा है और कटपा नीचे आते रहता तब ऐसा होना चाहिए पर नहीं इसा तो सिर्फ ऊपर जाना ये चिरकुट सब भी इद्धर और बाहुवली यहां ये गोला लेकर फेकता है पर इधर ये गो फ़े यहां ये गुद्से में अपने गदा से इस हाथी को मानने के बचा है नरे कालके ही कुई माल देता है उसका तो सीधा ही काम तमाम रहा था पर नहीं बाहुवली इदर कालके का हाथ को सेर के मूँझ में से दभाकर मरोड दीता है पर इधर कालके का हाथ तो फसा 중요 है य जी क्या हो रहा है या तेरे थूद बेकाल साले आपाउ पले मिस्टेक्स